बजिंग स्टॉक्स ऐसे शेयर जहां पर हैं खबरें, खबरों के चलते जहां पर हो रहा है एक्शन, क्या होना चाहिए आपका रिएक्शन, ये बताएंगे अवनी जी, खबर बताएंगे हम और निर्णय लेंगे आपकी उस शेयर में करना क्या है। चलिए <coughs> शुरुआत करते हैं और एक एक करके जरा कंपनियों को स्क्रीन पर लेकर आते हैं। पहली कंपनी है 361 वेल्थ के नाम से और आपको बता दें यहाँ पर कंपनी के नतीजे क्या शानदार रहे हैं। चौथी तिमाही कंपनी का मुनाफा 112% से ज़्यादा बढ़ करके रहा है 200.68 करोड़ रुपए। कंपनी की अगर हम आय की बात करें तो यहाँ पर भी करीब करीब बासठ परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली है और ये बढ़ करके रही है 623 करोड़ रुपए। आपको बता दें कि यहाँ पर कंपनी ने साढ़े तीन रुपये पर शेयर का डिविडेंड भी घोषित किया है और इन्हीं शानदार नतीजों के चलते आज हम देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छा मूव कंपनी के शेयर में देखने को मिल रहा है। कंपनी शेयर ने एक महीने में 24 परसेंट, छः महीने में तिरपन परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न यहाँ पर दिया हुआ है और बुधवार को शेयर में पाँच परसेंट यानी आज जो है पाँच परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिल रही थी। 361 वैम के नाम से मैम ये शेयर है लिस्टेड, पौने पाँच परसेंट की तेज़ी अभी देखने को मिल रही है। 802, 803 ये जो है इस तरह भी बना हुआ है। आप कैसे देख रही हैं मैम इस शेयर को?
जी, ये इस मामले में एक, एक बात करना चा, कहना चाहूंगी कि आप कोई भी फ्रंटलाइन स्टॉक भी ले लीजिए, जैसे एचडीएफसी बैंक है या रिलायंस है, नतीजों के पहले काफी अच्छा चल चुका था, नतीजे के बाद भी जो ओपनिंग हुई थी वो ऊपर के तरफ हुई थी, बट वहां से फिर वो स्टॉक में करेक्शन आता है और करेक्शन आने के बाद भी ये आ, काफी समय तक एक छोटे से आ, एक सीमित दायरे के अंदर ट्रेड करता है, स्टॉक कंसोलिडेट करता है और उसको ऊपर आने में, फिर से ऊपर आने में थोड़ा सा समय लग जाता है। तो ये चीज इस स्टॉक के लिए भी आ, बिल्कुल ये अप्लाई होती है कि आ, इसका जो मुनाफा आया था कंपनी का और जो नतीजे आए थे, अच्छे नतीजों का असर हमें सुबह ओपनिंग में दिख गया था। तो ऊपर के तरफ इसने आज हाई लगाया है 899, ऑलमोस्ट 900 के करीबन, और वहां से हमें प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ रही है। तो ये जो प्रॉफिट बुकिंग है ये स्टॉक नीचे 795 तक आ सकता है और उसके बाद ये 795 से ऑलमोस्ट 810 के बीच में आ, काफी समय बिताएगा ये स्टॉक, एक कंसोलिडेशन हमें दिखाई पड़ेगा और उसके बाद फिर हमें उछाल नजर आ सकती है। कितना समय लग सकता है बोलना थोड़ा मुश्किल है अभी इस पॉइंट पे। तो मेरे हिसाब से अभी जो आपको ये रेट्स मिल रहे हैं वहां पे आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए और नीचे के तरफ आएगा तो 795 पे आप री एंट्री कर सकते हैं।
जी, चलिए इस बीच जो है आगे बढ़ते हैं, अगली कंपनी को पे जरा नज़र डालते हैं, वहाँ पर देखते हैं क्या कुछ खबरें निकल करके आ रही हैं। और यहाँ पर जो है तानला सोल्यूशन पे ये जो है कंपनी है। यहाँ पर कंपनी के शेयर में जो है वो तकनीकी रूप से एक ब्रेकआउट देखने को मिला है। शेयर अपने 20-30 दिन के मूविंग एवरेज से ऊपर कामकाज करता हुआ दिखाई दे रहा है और एच डी एफ सी सिक्योरिटीज़ की तरफ से जो है बाय रेटिंग यहाँ पर आई है और जो लक्ष्य दिया गया है वो करीब तेरह सौ रुपये के आसपास का दिया गया है। पिछले एक महीने में करीब उन्नीस परसेंट के आसपास की रैली देखने को मिली है और आज अगर हम देखें तो साढ़े पाँच परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिल रही है। सुबह करीब पाँच परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिली थी, अभी साढ़े पाँच पौने छः परसेंट के आसपास की रैली देखने को मिल रही है। नौ सौ अस्सी का स्तर देखने को मिल रहा है। मैम, चार्ट्स पे कैसा लग रहा है Tanla Platform, कहाँ पे एंट्री करनी चाहिए?
जी बिल्कुल, बहुत ही अच्छा लग रहा है ये स्टॉक, और मैं सहमत हूँ जो भी सारे टारगेट्स आ रहे हैं उसके उससे। अ, तो मेरे हिसाब से आप करंट लेवल पे भी निवेश कीजिएगा। इसका जो रेंज है ना वो काफी बड़ा है, सो नौ सौ अस्सी रुपए से लेकर नौ सौ के बीच में इसको आपको जमा ही करना है, ये स्टॉक को एक्यूमुलेट करते रहना है। ऊपर के तरफ ये, अ, बारह सौ पचास से तेरह सौ का इसका लक्ष्य रहेगा और ज्यादा समय भी नहीं लेगा ये स्टॉक, तो इसमें आप बने रहिए, पोर्टफोलियो में ऐड करने वाला स्टॉक है।
जी चलिए, तो ये राय जो है निकल करके आती हुई और इस बीच जो है आगे बढ़ते हैं और अगली कंपनी को लेकर के आते हैं और वो है NHPC. NHPC पे हम लगातार बातचीत कर रहे हैं। आपको बता दें यहाँ पे खबर ये है कि कंपनी जो N H P T L में अपनी हिस्सेदारी अब बेचने की योजना बना रही है और साथ ही साथ हिस्सा बिक्री जो है वो 2024-25 में पूरी हो जाएगी और ये जो हिस्सा बेचा जाएगा ये बेचा जाएगा पावर ग्रिड को और एक दशमलव तीन एक करोड़ शेयर जो है वो पावर ग्रिड जो है खरीदेगी। हिस्सा बिक्री के बाद अब पावर ग्रिड की एन एच पी टी एल में हिस्सेदारी जो है वो बढ़ करके पचास परसेंट के आसपास हो जाएगी और बाकी पचास प्रतिशत जो हिस्सा है उसमें N H P C, N T P C, D Y C और सी पी आर आई का होगा, जिनके पास की साढ़े बारह, साढ़े बारह, साढ़े बारह फीसद की हिस्सेदारी होगी और बाकी हिस्सेदारी बची हुई वो एन एच पी टी एल की होगी। और इसके चलते आज हम देख रहे हैं, हालांकि कंपनी के शेयर में आज जो है थोड़ी आधे फीसद के आसपास की ही हम देख रहे थे कि मजबूती देखने को आ, मिल रही थी। अभी भी अगर हम देखें तो अब सवा परसेंट के आसपास की बढ़त NHPC में देखने को मिल रही है। मैम, ये शेयर एक रेंज में फंस गया है, वो पार नहीं कर पा रहा है और बहुत लोगों को उम्मीदें हैं कि ये शेयर चलना चाहिए, चलना चाहिए, लेकिन जब ये गिरावट आई है जो पीएसयू शेयरों में, उसके बाद से उस तरह की रिकवरी देखने को नहीं मिली। हालांकि इक्यानवे, बानवे, तिरानवे पे के बीच में फंसा हुआ है। आप क्या सलाह देंगी अभी NHPC को लेकर के?
अ, जी, इस स्टॉक को ना एक, अ, नाम दिया है मैंने, ये बहुत मूडी स्टॉक है, तो इसका मूड बनता है तभी ये चलता है। उम्मीद कितनी भी हो स्टॉक में, अ, लेकिन आपको निराश भी नहीं करेगा ये स्टॉक, वो एक, अ, कॉन्फिडेंस, अ, देता है। तो मेरे हिसाब से अभी करंट लेवल पे आपको निवेश कर सकते हैं यहाँ पे, और अगर इसमें ज़्यादा डाउनसाइड नहीं है, 89.5 का इसका सपोर्ट लेवल है और ऊपर के तरफ ये 102 और 110 ये दो इसके लक्ष्य है। ट्रेडिंग टारगेट रहेगा 102 का और थोड़ा समय देंगे तो 110 तक भी चल सकता है। निवेश के लिए अब ये लेवल सही है, यहाँ पे आप एंट्री कर सकते हैं। लेकिन ये स्टॉक मूडी है, इसका जब मूड आएगा तभी चलेगा, आपको पेशेंस बहुत रखना पड़ेगा इसमें।
हम्म, धैर्य बना करके चलना होगा NHPC के अंदर। धैर्य नहीं है तो फिर आप निकल जाइए, क्योंकि जैसा कि इसका नामकरण किया गया है मूडी स्टॉक है थोड़ा सा ये। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली कंपनी जरा स्क्रीन पर लेकर के आते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ यहाँ पर निकल के आ रहा है। और Purvankara के ऊपर खबरें आई है कि मुंबई के पाली हिल में रिहायशी प्रोजेक्ट जो है का बनाने का कंपनी को एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला है। और आपको बता दें मुंबई का पाली हिल एरिया जो है काफ़ी विकसित एरिया है और ये जहाँ पर जो बनाएंगे वो करीब 4.1 लाख वर्ग फुट के कारपेट एरिया को आ, में जो है विकसित करेगी कंपनी। दो करीब 2000 करोड़ रुपए में निवेश करेगी कंपनी इस पूरे प्रोजेक्ट को बनाने में। और पाली हिल के अंदर जो हम बता रहे थे काफ़ी विकसित एरिया है, बड़ा महंगी ज़मीन है, वहाँ पर ज़मीन की कीमत एक से वन पॉइंट टू लाख रुपए जो है वो प्रति वर्ग फुट तक है। तो ये यहाँ पर स्थिति है। और एफ वाई ट्वेंटी फोर में कंपनी की आय जो है वो नब्बे परसेंट बढ़ कर के पाँच हज़ार नौ सौ चौदह करोड़ रुपए रही है कंपनी की बिक्री, माफ़ कीजिएगा। और ये काफ़ी शानदार रही है। और इन तमाम चीज़ों के चलते इस कंपनी के शेयर में पाँच परसेंट का अपर सर्किट आज लगता हुआ दिखाई दिया था। अभी की स्थिति जो देखें तो अभी भी अगर हम देखें तो अपर सर्किट यहाँ पर लगा हुआ है। मैम कैसे देख रही हैं Purvankara को? पाँच परसेंट का अपर सर्किट, तीन सौ सत्तर का भाव, अभी क्या पैसे लगा सकते हैं?
ये स्टॉक को अगर कोई पिछले एक महीने के अंदर ही देखे तो ऑलमोस्ट डबल सा हो चुका है। ये 210 का इसका लो था और अब ये ऑलरेडी आ चुका है 380 के करीब। और यहाँ से ये मूव देख के इसमें एंट्री ना करे वो बात नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसमें जो पोटेंशियल है ऊपर के तरफ बहुत ज्यादा है। तो मेरे हिसाब से ये सर्किट जब भी खुलेगा और आपको ये स्टॉक में निवेश करने का मौका मिलता है तो आपको कर लेना चाहिए। पोर्टफोलियो में रखने वाला स्टॉक है। ऊपर की तरफ ये 600 वाला कैंडिडेट है।
हम्म, चलिए अगली कंपनी लेकर के आते हैं और वहाँ पर देखते हैं क्या कुछ स्थिति देखने को मिल रही है और क्या कुछ खबरें वहाँ पर निकल करके आई हैं। जरा स्क्रीन पर लेकर के आ जाइए खबर और उसके बाद से इस पर नज़र डालते हैं और देखते हैं क्या कुछ यहाँ पर हलचल देखने को मिल रही है। मैक्स हेल्थ केयर पे खबर है कि Anand Rathi Securities की तरफ से कंपनी की रेटिंग और लक्ष्य दोनों को बढ़ाया गया है। बाय रेटिंग के साथ कंपनी पर लक्ष्य जो है बढ़ा करके अब साढ़े नौ सौ रुपये कर दिया गया है। वहीं आपको बता दें कि कंपनी पर पिछले छः महीने में करीब चालीस परसेंट, एक साल में अठहत्तर परसेंट से ज़्यादा रिटर्न यहाँ पर देखने को मिला है। मैक्स हेल्थ केयर मैम, आपसे जानना चाहेंगे कि यहाँ पर क्या नज़रिया आपको दिखाई दे रहा है। आज भी साढ़े पाँच पौने छः परसेंट के आसपास की मजबूती मैक्स हेल्थ केयर में दिखाई दे रही है। आ, क्या करना चाहिए मैम अभी मैक्स हेल्थ केयर को लेकर के?
जी, अगर आपका नजरिया एक आध हफ्ते का है तो ये 826 तक चलने की उम्मीद है। अगर एक आध महीने का अगर नजरिया है तो मेरे हिसाब से ये 855 तक चलना चाहिए। और इसको अगर आप समय दे सकते हैं तो करीबन छह से आठ महीने तक का समय दे सकते हैं तो ये 960 तक चलेगा। निवेश करना चाहिए इस लेवल पे। और अगर ये थोड़ा बहुत नीचे आ भी जाता है तो कोई घबराने की बात नहीं है। 780 का इसका एक अच्छा सपोर्ट लेवल बन चुका है।
हम्म चलिए इस बीच जो है अब बजिंग स्टॉक्स में फिलहाल इतना ही।